तो दोस्तों, भारत ने खेला ऐसा खेल कि पूरी दुनिया रह गई हैरान परेशान। जी हां दोस्तों, UN में पहुंचते ही जयशंकर ने ऐसी दहाड़ लगाई कि देखता रह गया पूरा चीन, पागल हुआ पूरा यूरोप। अब भारत बन गया है संयुक्त राष्ट्र का सरताज। दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र में पीएम मोदी और एस जयशंकर के आने से पहले ही पूरी दुनिया हिल गई है। संयुक्त राष्ट्र ने भारत को लेकर बड़ा ऐलान कर चीन और इटली जैसे देशों के गाल पर तमाचा मारा है। भारत को VETO power दें, लेकिन अब संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष ने देशों को करारा जवाब दिया है। लेकिन फिर भारत को लेकर एक बार फिर हंगामा मच गया, जब संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष ने ही पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया। दूसरी ओर संयुक्त राष्ट्र में भारत के नए राजदूत द्वारा सुरक्षा परिषद में भारत के नाम को चुनौती दी गई। इन दिनों संयुक्त राष्ट्र को लेकर हर दिन नए घटनाक्रम सामने आ रहे हैं, तो चलिए देखते हैं पूरा मामला क्या है। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को भारत की इस सफलता के लिए एक लाइक तो बनता है। वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें दोस्तों। अभी कुछ दिन पहले ही संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस ने भारत को लेकर एक बड़ी घोषणा कर पूरी दुनिया को चौंका कर रख दिया था और कहा था कि भारत यूएनएसएससी में स्थायी सीट पाने का सबसे प्रबल दावेदार है। उन्होंने यह भी कहा कि यूएनएससी में सुधार करना और नए सदस्यों को शामिल करना बेहद जरूरी हो गया है, खासकर भारत जैसे 140 करोड़ की आबादी वाले लोकतांत्रिक देश को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। उनके कहने का मतलब यह था कि अगर भारत की अनदेखी की गई, नजरअंदाज किया गया तो भारत संयुक्त राष्ट्र जैसा एक और संगठन बना लेगा, जिसके बाद लीग ऑफ नेशंस की तरह संयुक्त राष्ट्र का अस्तित्व हमेशा के लिए मिट जाएगा। दोस्तों, जो लोग नीचे कमेंट में कह रहे हैं कि भारत को VETO power नहीं मिल पाएगी, उन्हें संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष की बात भी ध्यान से सुननी चाहिए। उन्होंने कई बार भारत का नाम लेकर तारीफ की थी और कहा था कि भारत को तुरंत एक स्थायी सीट देना अनिवार्य हो गया है, जिसमें उन्होंने कहा था कि भारत हमेशा से बहुपक्षवाद का प्रबल समर्थक रहा है और यह संयुक्त राष्ट्र के लिए बहुत आवश्यक है। अपने कार्यकाल की समाप्ति से पहले उन्होंने कहा था कि भारत ने हमेशा विकासशील देशों के साथ अपने अनुभव और ज्ञान को साझा करने में योगदान दिया है, जिसके लिए भारत सरकार की सराहना की जानी चाहिए। आगे उन्होंने कहा कि वर्तमान यूएनएससी अभी भी सही तरीके से भू राजनीतिक स्थिति को प्रतिबिंबित नहीं करती है, इसीलिए भारत को तुरंत उसका अधिकार दिया जाना चाहिए। समापन से पहले संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष ने भारत की ताकत को माना है और जाते-जाते पूरी दुनिया से अपील की है कि अगर महान देश भारत को सुरक्षा परिषद में स्थायी सीट और VETO power नहीं मिली तो बहुत बड़ी अनर्थ हो जाएगा।
उन्होंने पूरी दुनिया को एक बड़ी चेतावनी दी है। जो लोग अब तक भारत को हल्के में ले रहे थे, उन्हें अब भारत की असली ताकत का एहसास हो रहा है। आगे बढ़ते हुए उन्होंने चीन, पाकिस्तान, इटली और कनाडा जैसे देशों को चेतावनी देते हुए कहा कि कोई भी इस बात को नजरअंदाज नहीं कर सकता कि भारत ने हमेशा वैश्विक मामलों में मजबूत योगदान दिया है और इसका भविष्य उज्जवल है। उन्होंने साफ कर दिया है कि भारत को VETO power मिलने से कोई नहीं रोक सकता। यहां सबसे उल्लेखनीय बात यह है कि भारत के बारे में इतनी बड़ी घोषणा संयुक्त राष्ट्र के किसी छोटे प्रवक्ता या सामान्य अधिकारी ने नहीं, बल्कि खुद संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष ने की है, जिन्हें पूरी दुनिया की सारी जानकारी है, उसके पास पूरा डाटा उपलब्ध है। रिपोर्ट देखने के बाद उन्होंने कहा कि भारत को कोई रोक नहीं सकता और कोई झुका नहीं सकता। संयुक्त राष्ट्र में भारत के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए अब ऐसा लगने लगा है कि या तो संयुक्त राष्ट्र का अस्तित्व बना रहेगा या फिर भारत को VETO power मिल जाएगी। और जब तक भारत को VETO power नहीं मिल जाती, हम इस चैनल पर अपनी लड़ाई जारी रखेंगे। बस इतना ही। आपके समर्थन की जरूरत है। मैं जानता हूं कि नीचे दी गई कुछ टिप्पणियां पाकिस्तान और बांग्लादेश से भी हैं। वहां के कुछ लोग हमेशा भारत का अपमान करने की कोशिश करते रहते हैं। हम उन्हें बताना चाहते हैं कि वे अपने मंसूबों में कभी सफल नहीं होंगे, इसलिए उन्हें अपने काम पर ध्यान देना चाहिए। दोस्तों, सितंबर के आखिरी दिनों में भारत संयुक्त राष्ट्र के अंदर बड़ा धमाका करने वाला है, क्योंकि पीएम मोदी और विदेश मंत्री एस जयशंकर इस दौरान भारत को लेकर बड़ा ऐलान करने वाले हैं। दरअसल संयुक्त राष्ट्र महासभा के 80वें सत्र की उच्च स्तरीय चर्चा 24 से 30 सितंबर तक चलेगी। इस दौरान संयुक्त राष्ट्र में भारत को लेकर कई चौंकाने वाले ऐलान किए जा सकते हैं, जिसका सिलसिला प्रारंभ हो चुका है। हालांकि इस बार पीएम मोदी महासभा को संबोधित नहीं करेंगे। इस बार भारत की तरफ से विदेश मंत्री एस जयशंकर महासभा को संबोधित करेंगे, लेकिन माना जा रहा है कि इस बार VETO power पाने के लिए विदेश मंत्री एस जयशंकर पूरे यूनाइटेड नेशंस को हिला देंगे और इसके लिए एक छोटा सा ही सही लेकिन एक तूफान उठने लगा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि राष्ट्रपति जो बाइडेन का इस कार्यकाल का महासभा में ये आखिरी संबोधन होगा, क्योंकि इसी साल नवंबर में अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव होने वाले हैं, ये उसका आखिरी है। अपने संबोधन में जो बाइडेन UN में भारत को लेकर कोई बड़ा फैसला ले सकते हैं। हालांकि अमेरिका पहले ही भारत को यूएनएससी में स्थायी सीट देने का समर्थन कर चुका है, लेकिन इस संबोधन में जो बाइडेन इससे जुड़े कुछ दस्तावेज देकर हरी झंडी दे सकते हैं, ताकि वो अमेरिका में रह रहे भारतीयों का वोट अपनी डेमोक्रेटिक पार्टी को दिलवा सकें।
दोस्तों, आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र के महासचिव एंटोनियो गुटेरेस महासभा के सत्र में आम चर्चा शुरू होने से पहले अपनी रिपोर्ट पेश करेंगे और इस रिपोर्ट में निश्चित रूप से संयुक्त राष्ट्र सुधार की बात होगी, क्योंकि वह इसके लिए कई महीनों से आवाज उठा रहे हैं। लेकिन हमारे देश लिए अच्छी खबर यह है कि उनकी रिपोर्ट में भारत को VETO power देना भी शामिल हो सकता है, क्योंकि कई मौकों पर उन्होंने भारत और अफ्रीका को जल्द से जल्द स्थायी सीटें देने की वकालत की है। इसे देखकर कोई छोटा बच्चा भी कह सकता है कि संयुक्त राष्ट्र में भारत की ताकत और साख दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। अब दोस्तों, आपको एक और दिलचस्प विस्फोटक बयान बताता हूं। यह बयान भी संयुक्त राष्ट्र के किसी आम प्रवक्ता या अधिकारी ने नहीं दिया, बल्कि खुद संयुक्त राष्ट्र महासचिव ने भारत को लेकर बड़ा ऐलान किया है। संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने भी भारत की तारीफ की और कहा कि भारत संयुक्त राष्ट्र में लोकतांत्रिक व्यवस्था का एक मजबूत स्तंभ है और दोनों के बीच सहयोग बेहतरीन है। जैसे ही पीएम मोदी ने अपना संयुक्त राष्ट्र भाषण रद्द किया, पूरा संयुक्त राष्ट्र और उसके अध्यक्ष भारत की प्रशंसा करने लगे और इससे पता चलता है कि भारत कितना शक्तिशाली हो गया है। एक तरफ मोदी ने भाषण रद्द कर दिया तो दूसरी तरफ पूरा संयुक्त राष्ट्र घबरा गया। इससे पता चलता है कि भारत अपने संयुक्त राष्ट्र को कमजोर कर सकता है। गुटेरेस ने संयुक्त राष्ट्र में भारत के नए राजदूत पी हरीश का स्वागत किया। अब आप हमारे चैनल पर बार-बार UN में भारत के नए राजदूत पी हरीश साहब का नाम सुनेंगे। हरीश ने संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस को अपना परिचय पत्र प्रस्तुत किया। हरीश ने कहा कि वह प्रधानमंत्री मोदी और विदेश मंत्री जयशंकर के अभिवादन के साथ आए हैं। एंटोनियो गुटेरेस पहुंचने के बाद हरीश ने संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष डेनिस फ्रांसिस और अन्य देशों के UN दूतों समेत कई नेताओं से मुलाकात की। हरीश ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में पहले दिन जोरदार शुरुआत की। उन्होंने राजनीतिक मतभेदों की आलोचना किए बिना कहा कि यह शांति स्थापना अभियानों पर नकारात्मक प्रभाव डाल रहा है। भारत ने संयुक्त राष्ट्र एसएससी में स्थायी सदस्यता के लिए अधिक प्रतिनिधित्व की मांग की है। तो दोस्तों, आप इस बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।